किसानों की बात करने वाली कांग्रेस को आखिरकार तीन सालों के बाद किसान कांग्रेस का अध्यक्ष मिल गया है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल कि क्या होगी रणनीति। नए कांग्रेस के अध्यक्ष ही मेरे साथ सतपाल सिंह खैरा साहब खास बातचीत के लिए मौजूद हैं। सबसे पहले तो मुबारकबाद कि आपको अध्यक्ष बना दिया गया। अब आपकी रणनीति क्या होगी? तीन सालों के बाद किसी व्यक्ति को अध्यक्ष पार्टी ने बनाया।
शुक्रिया sukhpal khaira. और आ, मैं धन्यवाद करता हूं पहले अपने अध्यक्षा का, श्रीमती सोनिया गांधी जी का, और तमाम पार्टी की लीडरशिप का, जिन्होंने ये मेरे को एक मौका दिया है। This is a very challenging task you know, क्योंकि हमारा जो देश है, अगर आप देखेंगे, ये असल में एग्रेरियन कंट्री है। साठ सत्तर फीसदी जो लोग हैं वो ग्रामीण इलाकों में रहते हैं, किसान हैं और खेत मजदूर हैं। तो जब तक उनकी इकॉनमी ठीक नहीं रहेगी तब तक आप लाख शहरों को अच्छा चमकाएं, मॉल्स बनाएं, हाईवे बनाएं, that is all meaningless because that is not tangible progress. तो हमारा चैलेंज सबसे पहले ये है कि इस गवर्नमेंट का फोकस जो अर्बनाइजेशन है वो रखें अपना, उसको शिफ्ट करके रूरल इंडिया की तरफ लाना पड़ेगा, क्योंकि जो इस वक्त किसान की हालात हैं वो सारे देश का किसान जो है वो कर्जे की मार के ऊपर है। अगर पंजाब, आप जिसको सबसे टॉप की स्टेट मानते हैं फार्मिंग में, एक लाख करोड़ रुपए का कर्जा ही है पंजाब का किसान, और लगातार आत्महत्या, सुसाइड्स हो रही हैं। यहाँ नहीं हो रही पंजाब में, तमिलनाडु, विदर्भ के इलाके में, आंध्र प्रदेश में, कर्नाटका में, सब जगह, क्योंकि जो हमारे को कीमतें दी जाती, जो हमारी फसल है, वो कभी आज तक हमारे को ठीक कीमत नहीं दी, उसकी उसका एमएसपी नहीं दी, उसका प्राइस नहीं दी। आपको थोड़ा सा पीछे लेकर चलता हूँ कि आज से ठीक पचास साल पहले एक तोला सोना लेना था ना, because the economy is governed and the price index inflation is governed with the prices of gold. एक तोला सोना लेने के लिए हम तीन क्विंटल गेहूं बेचते थे तो हमारे को एक तोला सोना मिल जाता था। अब सारी दुनिया ने तरक्की की, world over there has been progress, तो अब पचास साल के बाद तो हमारी बाइंग पावर बहुत तेज़ होनी चाहिए थी, बहुत ज़्यादा होनी चाहिए थी, लेकिन अब हमारे को पच्चीस क्विंटल गेहूं बेचनी पड़ती है तो एक तोला सोना आता है। सो you can understand कितनी ज़्यादती हुई है। ऐसे हालातों में किसान और खेत मजदूर कैसे सर्वाइव कर सकता है? सो, इसकी इकोनॉमी को बेटर करने के लिए इनको ऑल इंडिया लेवल के ऊपर मिनिमम सपोर्ट प्राइस मिले। मेरा मानना है कि भारत इतना डाइवर्स कंट्री है, अगर हम यहाँ पर चाहें ना सिर्फ गेहूं और चावल, ना सिर्फ गन्ना, हम यहाँ पर हर किस्म का फल फ्रूट पैदा कर सकते हैं, हर किस्म की दाल पैदा कर सकते हैं, हर किस्म का फूल पैदा कर सकते हैं। लेकिन किसी ने किसी ने कोशिश ही नहीं की, क्योंकि वहाँ पर एलोकेशन ही नहीं है। अब आ, देश का प्रायोरिटी देखें ना, देश की प्रायोरिटी कॉरपोरेट सेक्टर की तरफ है। पिछले दस साल में केंद्र की सरकार ने बारह लाख रुपया करोड़, बारह, बारह लाख करोड़ रुपया ताकतवर अडानी अंबानी टाइप लोगों का माफ किया है।
लेकिन इसमें दो साल तो आपकी भी सरकार थी ना।
हाँ, अगर कोई हमारी सरकार ने गलत काम किया, फर्ज करो, तो क्या ज़रूरी है कि अगला भी गलत काम करेगा? मैं ये बोलने आया हूँ यहाँ पर कि देखें आप, जो 12 लाख करोड़ रुपया, जो पिछले पिछले बजट में सिर्फ 2020-21 में 2 लाख करोड़ रुपया माफ़ किया है। कभी किसान का, खेत मजदूर का, जिसका कर्जा कुछ हज़ारों में है या कुछ एक दो लाख में है, जिसकी वजह से वो मर रहे हैं, कभी उनको भी फोकस किया है। तो हमारा संगठन का काम होगा कि कम से कम केंद्र की सरकार का जो ध्यान है वो किसानों के ऊपर है। और जो किसान संघर्ष हुआ उसमें जो कमिटमेंट की बीजेपी ने, ऑल राइट,
नहीं नहीं, मैं वो आपसे पूछूंगा, लेकिन आपने जो अभी कहा कि पचास सालों से किसानों की अनदेखी हुई है, सत्तर साल तक आपकी सरकार थी, लगातार भारतीय जनता पार्टी आप पर आरोप लगाती रही है कि अगर आपने कहा कि तीन कुंटल आप गेहूं अना या धान बेचिए तो एक तोला सोना मिल जाता था, तो आप लोगों ने क्यों नहीं किया?
मैं मैं स्वीकार करता हूँ ना, मैं स्टार्ट या मैं आपसे आर्ग्यू ही नहीं करता। अगर फ़र्ज़ करो किसी किसी भी पुरानी सरकार ने कुछ गलतियाँ की हैं तो कोई ज़रूरी नहीं है कि नेक्स्ट गवर्नमेंट, क्योंकि अब इनको तकरीबन दस साल हो चुके हैं, दस साल को छोटा टाइम नहीं है। So two wrongs never make a right. तो अगर आप उस उस चैप्टर को छोड़ें, वो तो मैं आपको एक दिखा रहा हूँ कि पैटर्न है कि उनकी इकोनॉमिक कंडीशन क्या है। तो अब इकोनॉमिक कंडीशन तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंप्रूव करेगी ना, इनके पास तो इनका इनका प्रायोरिटी है ही नहीं है, इनका प्रायोरिटी कॉर्पोरेट की तरफ है। अगर वही फ़र्ज़ करो 12 लाख करोड़ रुपया आ, किसानों को, क्योंकि जो एग्रीकल्चर है ना ये दुनिया भर में सब्सिडाइज्ड धंधा है। अमेरिका में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, जो यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट है हमारा नौ दस फीस नौ दस फीसदी है। We can never compete with industry from agriculture. America में दो से तीन फीसदी है, वहाँ पर डीजल अलग रंग का सब्सिडाइज्ड है, फार्म इक्विपमेंट के ऊपर बहुत सॉफ्ट लोन्स दिया जाते हैं, बहुत लॉन्ग टर्म लोन्स दिए जाते हैं। लेकिन क्योंकि यहाँ फोकस ही नहीं है, अगर यही बारह लाख करोड़ रुपया किसानी के ऊपर खर्चते हैं तो तो आप देखना कि गांव के हालात कैसे तब्दील होते हैं, कैसे बदलते हैं। उन उनके चेहरे के ऊपर, उनको बच्चों के के भविष्य के लिए भी बहुत अंतर पड़ सकता है। बस ये सबसे बड़ा, और आपके माध्यम से through the media I will try my best to you know highlight the issues of farmers and farm labourers.
कैसे सरकार को घेरेंगे? आप कह रहे हैं कि सवा साल तक तो बॉर्डर पे किसान बैठे रहे, तीनों कानून को जिस रूप में हटाना चाहिए अब तक वो बात बन नहीं पाई है। किस तरीके से केंद्र सरकार को घेरेंगे?
देखें, दुख की बात है कि इस देश में एजिटेशन का रास्ता ही रह गया है, कोई बातचीत वाली तो बात मानता ही नहीं है। अब जब तीन कानून मोदी सरकार ने बनाए थे, सारे देश के किसान ने रिजेक्ट कर दिए, सारे संगठनों ने रिजेक्ट कर दिए, तो इनको उसी टाइम वापस ले लेने चाहिए थे। लेकिन उन्होंने इम्तिहान लिया फार्मर्स का, छः सौ छः सौ सात सौ किसान मरा यहाँ पर आकर के, और फिर यूपी की और पंजाब की और चार पांच स्टेट की इलेक्शन आई, फिर वापस लिया। तो हमारे पास अगर डायलॉग का रास्ता है वो देखेंगे, अगर डायलॉग नहीं होगा तो हम अपने संगठन को मजबूत करना चाहते हैं ताकि हम यहाँ केंद्र की सरकार के सामने खड़े होकर के अपनी बात कह सकें, अपनी बात मनवा सकें।
क्या कोई बड़ा आंदोलन खड़ा करने की रणनीति भी आप लोग बनाएंगे आने वाले वक्त में?
अगर ज़रूरत पड़ी सब कुछ करेंगे, लेकिन अभी क्योंकि मैंने जस्ट टेक ओवर किया है, I need to understand the entire You know the situation of the country, हमारे कैसे कैसे यूनिट्स हैं, कहाँ कहाँ इफेक्टिव हैं, कहाँ कहाँ डिफंक्ट हैं, उन सारों को खड़ा करेंगे और हर किस्म की बात करेंगे। हम किसान संगठनों का भी साथ देंगे। हमने पंजाब की जब एजिटेशन वहाँ आई दिल्ली में, हम सब लोगों ने पार्टिसिपेट किया था और हमने सबकी मदद की थी। और आगे आने वाले समय में जो भी वो काम उठाएंगे जो किसानी के लिए और खेत मजदूर के लिए बात करेंगे, हम उनको 100% सपोर्ट करेंगे और अपने संगठन को मजबूत करने के लिए इतना बनाएंगे कॉम्पिटेंट कि हम सरकार के ऊपर दबाव डाल सकें।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए।
शुक्रिया, धन्यवाद।
हमारे साथ sukhpal khaira साहब थे। वीडियो जर्नलिस्ट मुकेश कुमार के साथ मोहित राज दुबे, News Nation, दिल्ली।